हिंदुस्तान में हर साल भगवान गणेश का जनम दिन उनके भक्त बहुत ही शांदार तरीके से मनाते हैं पर इस साल कुरोना वाइरस की महामारी के चलते शोशल डिस्टेंस का खयाल रखते हुए गणेश उसफ को अपने घरों पर मनाने की गैडलेंस जारी कर दी है भगवान गणेश के भक्त गणेश उसफ अपने घर पर मना रहे हैं पर हर साल की तरह इस साल भी भगवान गणेश की मूर्तियां बनाने वाले कलाकारों ने हजारों मूर्तियां तयार कर रखी थी पर इस साल कोई खरीदने वाला नहीं है जिसकी वज़ा से मूर्तियां बनाने वालों को काफी ज्यादा नुकसान हो रहा है गुलबरगा शहर से करनाडगा रक्षनवेदी के प्रिसिडेंट मन्जुरा नालवरकर ने गुलबरगा डीसी और करनाडगा चीफ मिनिस्टर से तमाम मूर्ति बनाने वाले कलाकारों को पांच लाग उर्पिया मुआवजा देने की मांग की है पहले से उनों गणेश लड़ी करने के बाद महां पर पैसे लागे उनों गणेश लड़ी करते थे एसी टेम पर एक एक इदम करोना कोवीड नाइंटीन है बोलके मानिया डीसी साब उनको अलड़ी सामोईक बड़ावड़ में और डली में पहां पर भी नई भाइटना बोलके क्या आदेश किये इसको मैं स्वागत करते हैं तीन मेने चार मेने पहले उनों आसे पैसे लागे क्या करचा लागे क्या मूर्ती रड़ी करें अलड़ी मूर्ती रड़ी हो गई आठ बिन बचे ईद के लिए अब आड़र किये मगर यह क्या क्लाविद है उनको परियार देना चाहिए उनको परियार देने से उनको फ्यामली के लिए वो परियार देने से बहुत अच्ची तरिके से इसके बाद भी क्या यह बाद COVID-19 है ऐसे टेम पर गुलबरता लोग पूरे लोग डिसी साब को सरकार देना चाहिए तुमारे तुमारे घर में यह बाद इद गनेश का इद क्या है घर पे करना चाहिए करना है बुलकर मैं विनेंति करता हूँ इसके बाद भी क्या गनपतिक पूर्ड रडी करे हो खलाविन कुपास लाग रुपे पर्यार देना बुलकर मैं माजम से में विनेंति करता हूँ झाल झाल